नमस्कार, मैं प्रीति मिश्रा आपका ऑल NEWS NATION में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। ज्यादातर हिंदुओं को यह बात पता ही नहीं कि उनकी पुश्तैनी संपत्ति या उनके द्वारा अर्जित संपत्ति को कभी भी वक़्फ़ बोर्ड अपना कह सकता है और वक़्फ़ बोर्ड के इस दावे के विरुद्ध आप किसी भी कोर्ट में नहीं जा सकते। वक़्फ़ अधिनियम पहली बार उन्नीस सौ चौवन में संसद द्वारा पारित किया गया था। इसके बाद इसे निरस्त कर दिया गया और उन्नीस सौ पंचानवे में एक नया वक़्फ़ बोर्ड वक़्फ़ अधिनियम पारित किया गया, जिसने वक़्फ़ बोर्डों को अधिक शक्तियां प्रदान की। दो हज़ार तेरह में वक़्फ़ बोर्डों को किसी की संपत्ति छीनने की असीमित शक्तियां देने के लिए इस अधिनियम में और संशोधन किया गया, जिसे किसी भी अदालत में चुनौती नहीं दी जा सकती थी। चलिए, इससे पहले हम आपको पूरी खबर बताएं, आपसे अनुरोध है कि हम देश हित में काम करें, इसलिए इस वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप हमें फोन पे, गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से नीचे दिए गए नंबर पर सहायता राशि देकर हमें और हमारे चैनल को सशक्त बनाएं। चलिए अब आपको पूरी खबर की ओर ले चलते हैं। मार्च दो हज़ार चौदह में लोकसभा चुनाव शुरू होने से ठीक पहले कांग्रेस ने इस कानून का उपयोग करके दिल्ली की एक सौ तेईस प्रमुख संपत्तियों को दिल्ली वक़्फ़ बोर्ड को उपहार में दे दिया। इस काले कानून के कारण अब तक देश में हिंदुओं की हजारों एकड़ जमीन छीन ली गई है। हाल ही में तमिलनाडु वक़्फ़ बोर्ड ने पंद्रह सौ साल पुराने हिंदू मंदिर समेत तमिलनाडु के छह गांवों को वक़्फ़ बोर्ड संपत्ति घोषित कर दिया गया है। सीधे शब्दों में कहे तो वक़्फ़ बोर्ड के पास मुस्लिम दान, दान के नाम पर संपत्तियों पर दावा करने की असीमित शक्तियां हैं, लेकिन इसे ये अधिकार कैसे मिला, ये समझने के लिए हमें इतिहास के पन्ने पलटने होंगे। दरअसल बंटवारे के बाद Pakistan से जो हिंदू भारत आए, उनकी Pakistan में मौजूद संपत्तियों पर मुसलमानों और Pakistan सरकार ने कब्जा कर लिया, लेकिन भारत से Pakistan गए मुसलमानों की जमीन सरकार ने वक़्फ़ बोर्ड को दे दी, जिसके बाद साल उन्नीस सौ चौवन में वक़्फ़ बोर्ड एक्ट द्वारा एक्ट बनाया गया। लेकिन साल उन्नीस सौ पंचानवे में वक़्फ़ बोर्ड एक्ट में बदलाव करके वक़्फ़ बोर्डों को जमीन अधिग्रहण के असीमित अधिकार दे दिए गए, जिसके बाद वक़्फ़ बोर्ड की संपत्ति में इजाफा हुआ। वक़्फ़ बोर्ड management system of India के आंकड़ों के मुताबिक इस समय वक़्फ़ बोर्ड के पास कुल नौ लाख चौवन हजार पाँच सौ नौ संपत्तियां हैं, जो आठ लाख एकड़ से ज्यादा जमीन पर फैली हुई है। आपको जानकर हैरानी होगी कि सेना और रेलवे के बाद सबसे ज्यादा जमीन वक़्फ़ बोर्ड के पास है।
साल 2009 में वक्फ बोर्ड की संपत्तियाँ चार लाख एकड़ ज़मीन पर फैली हुई थी, जो अब दोगुना से भी बहुत ज़्यादा हो चुका है, जबकि देश में ज़मीन वैसी ही है जैसे पहली थी। तो वक्फ बोर्ड की ज़मीन कैसे बढ़ गई? वक्फ बोर्ड देश में जहाँ भी कब्रिस्तान की बाउंड्री वॉल कराता है, उसके आसपास की ज़मीन को अपनी संपत्ति मानता है। इसी तरह धीरे धीरे अवैध धर्मस्थलों और मस्जिदों को भी वक्फ बोर्ड अपनी संपत्ति घोषित कर देता है। आसान भाषा में लोग इसे अतिक्रमण कहते हैं और इस अतिक्रमण का अधिकार वक्फ बोर्ड को मिला हुआ है। वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे की धारा तीन में कहा गया है कि यदि वक्फ सोचता है कि भूमि किसी मुस्लिम की है तो यह वक्फ की संपत्ति है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि वक्फ के बारे में सोचना ही काफी है, इसलिए वक्फ बोर्ड को किसी सबूत की जरूरत नहीं है। अगर वक्फ मान लेता है कि आपकी संपत्ति आपकी नहीं बल्कि वक्फ बोर्ड की है तो आप कोर्ट भी नहीं जा सकते। आप वक्फ ट्रिब्यूनल कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। वक्फ अधिनियम की धारा पचासी में कहा गया है कि यदि आप वक्फ बोर्ड ट्रिब्यूनल को संतुष्ट नहीं कर सकते तो यह आपकी अपनी जमीन है, तो आपको अपनी जमीन खाली करने का आदेश कर दे दिया जाएगा। ट्रिब्यूनल का निर्णय अंतिम होगा। कोई भी अदालत, यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट भी वक्फ ट्रिब्यूनल के फैसले को नहीं बदल सकती। वक्फ अधिनियम की धारा 40 में कहा गया कि जब वक्फ बोर्ड किसी व्यक्ति की जमीन पर दावा करता है तो जमीन पर दावा साबित करने की जिम्मेदारी वक्फ बोर्ड की नहीं होती, बल्कि जमीन के असली मालिक को यह साबित करना होता है कि यह कि भूमि का स्वामित्व उसका है। यानी अगर आप वक्फ बोर्ड यानी अगर वक्फ बोर्ड किसी जमीन पर दावा करता है तो समझ लें वक्फ बोर्ड उस जमीन का मालिक बन गया है। भारत जैसे धर्मनिरपेक्ष देश में वक्फ एक्ट ऐसा का धार्मिक कानून कैसे लागू हो गया? सवाल यह है कि हिंदुओं, ईसाइयों और सिखों के लिए ऐसा कोई अधिनियम क्यों नहीं है? सिर्फ मुसलमानों के लिए ही क्यों? विडंबना देखिए कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट बनाया गया, जिसमें कहा गया कि देश की आज़ादी के समय जो धार्मिक स्थल मौजूद थे उन्हें वैसे ही रखा जाएगा। वहीं उन्नीस सौ पंचानवे में वक्फ एक्ट लागू होता है, जो देश भर के वक्फ बोर्ड को किसी भी संपत्ति पर अपना हक जताने का अधिकार देता है और पीड़ित पक्ष इसके खिलाफ देश की किसी भी अदालत में अपील भी नहीं कर सकता। देश की आज़ादी के समय जो धार्मिक स्थल मौजूद थे उन्हें वैसे ही रखा जाएगा। वहीं उन्नीस सौ पंचानवे में अगर वक्फ बोर्ड अधिनियम लागू होता है जो पूरे देश में वक्फ बोर्ड को किसी भी संपत्ति पर अपना हक जताने का अधिकार देता है और पीड़ित पक्ष इसके खिलाफ देश की किसी भी अदालत में अपील नहीं कर सकता। सुनने में अजीब लगता है कि एक सेकुलर देश में ऐसा एक्ट है, जबकि किसी भी मुस्लिम देश में ऐसा कोई एक्ट नहीं है।
तुर्की, लीबिया, मिस्र, सूडान, लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और इराक जैसे मुस्लिम देशों में न तो वक्फ बोर्ड है और न ही वक्फ कानून। भारत में भी वक्फ कानून के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। सरकार को वक्फ अधिनियम को निरस्त करना चाहिए क्योंकि वह स्पष्ट रूप से असंवैधानिक है। कांग्रेस और अन्य विपक्ष पार्टियों द्वारा भारत में वक्फ बोर्ड जैसे कानून धीरे धीरे बनाए जा रहे थे कि अगले आने वाले 20-30 वर्षों में भारत को पूर्ण रूप से मुस्लिम राष्ट्र बनाया जा सके। चलिए अब आपको एक और जानकारी दे देते हैं इनहेरिटेंस टैक्स यानी विरासत टैक्स के बारे में। विरासत टैक्स जो देश की जनता के साथ साजिश रची जा रही है। पिछले दिनों राहुल गांधी ने एक रैली में कहा था कि अगर चुनाव के बाद उनकी सरकार सत्ता में आई तो एक सर्वे कराया जाएगा और पता लगाया जाएगा कि किसके पास कितनी संपत्ति है। इसका मतलब यही है कि देश में इनहेरिटेंस टैक्स यानी विरासत टैक्स लगाकर जनता से उसकी संपत्ति को छीन लिया जाए। सोचने वाली बात तो यह है कि विरासत टैक्स के पीछे की साजिश में कौन है। कुछ मीडिया से यह बात सामने आई है कि 5 मार्च 2023 में लंदन के होटल में रात्रि 8 बजे एक मीटिंग हुई, जिसमें राहुल गांधी, सैम पित्रोदा, सीआईए के डिप्टी डायरेक्टर और Pakistan के पाँच मुख्य भारत विरोधी लोग शामिल हुए थे। इनहेरिटेंस टैक्स के पीछे अमेरिका, चीन और Pakistan है। देखा जाए तो पूरे अमेरिका के पास 9000 टन सोना रिजर्व है, जबकि भारत का 800 टन सोना है। लेकिन भारत के समाज के पास लगभग 26,000 टन सोना है, जो अमेरिका का तीन गुना है। पूरी कांग्रेस, अमेरिका, चीन, Pakistan की नज़र इसी संपत्ति पर है। वो इनहेरिटेंस टैक्स लगाकर भारत के 26,000 टन सोने को जब्त करने की है, जिससे भारत का समाज और परिवार टूटेंगे। दूसरी तरफ हिंदुओं के मंदिर पर भी नजर है। मंदिरों का सोना जब्त होगा, जिससे भारत की संस्कृति खंड खंड हो जाएगी। कुल लगभग पचासी प्रतिशत टैक्स लगेगा, पचपन प्रतिशत नहीं, जिससे हमारे पास मात्र पंद्रह प्रतिशत बचेगा, जिससे कोई भी व्यक्ति व्यापार नहीं कर सकेगा। सभी लोग अपने उद्योग धंधे बंद कर देंगे और भारत का पूरा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खत्म हो जाएगा, क्योंकि कोई भी अपनी फैक्ट्री क्यों लगाएगा, क्योंकि उसको पचासी प्रतिशत टैक्स तो सरकार को चला जाएगा और आपके पास मात्र पंद्रह प्रतिशत बचेगा। और सारी बात हिंदुओं पर आती है, क्योंकि सारा धन मंदिरों में ही है। पिछले विदेश पहले विदेशी सरेआम लूटने आते थे, अब विदेशियों द्वारा यहाँ के गद्दार नेताओं को सत्ता में लाने की साजिश रची जा रही है। अंत में अमेरिका और चीन की भारत पर फिर से कब्जा करने की योजना साकार होगी। ये इतनी बड़ी कांग्रेसी साजिश है। हम सबको मिलकर सबको जागृत करना होगा और सभी को जन जन तक पहुंचाना ही होगा।
आपका अमीर होना आपकी सुरक्षा की गारंटी नहीं है, परंतु आपका संगठित होना ही आपकी सुरक्षा की गारंटी है। मतदान सोच समझ कर करें, वरना आपकी पीढ़ी को यह ना कहना पड़े हमारे पास और मंदिरों में हजारों टन सोना था और पूर्वज दादा हिंदू थे। वैसे तो मेरे हिंदू भाइयों को बार बार समझाने पर भी यह बात समझ में नहीं आएगी, क्योंकि हिंदू अपने आप को ज़्यादा शिक्षित मानते हैं। ऐसे सोए हुए हिंदुओं के बारे में इतिहास गवाह है। आसान नहीं है हिंदुओं को जगाना। स्वयं श्री नारायण को भी 18 अध्याय 700 श्लोक पढ़कर पढ़ने पड़े, तब अर्जुन ने शस्त्र उठाए। आपका सद्बुद्धि से किया गया मतदान आपको मंद बुद्धि से बचाएगा। जरा सोचिए, मुस्लिमों में शिक्षा 40 प्रतिशत, हिंदुओं में 80 प्रतिशत। मुस्लिम 90 प्रतिशत वोट करते हैं और हिंदू 40 प्रतिशत वोट करते हैं। बताइए असली अशिक्षित कौन है? वैसे हमारा निजी तौर पर किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। मेरे जन्म और जीवन का उद्देश्य किसी का समर्थन या विरोध करना नहीं, बल्कि जन्म और जीवन के उद्देश्य के अनुसार कार्य करना है। समय की नजाकत यही कह रही है कि विरोधियों को नियत देश की नैया डुबोने की है। हमारा तो मकसद यही रहे कि ना मरने दें, मरने ना दें या चिड़िया सोने की जो है। राष्ट्र हित में हमें भी आंखें खोल कर चलना होगा। मैं रहूं या ना रहूं, भारत रहना चाहिए। आपसे अनुरोध है कि देश हित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, हमें अपनी राय जरूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप हमें फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से नीचे दिए गए नंबर पर सहायता राशि देकर हमें और हमारे चैनल को सशक्त बनाएं। वीडियो के साथ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।